Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affair session में आप सभी का स्वागत है। आज है 26 जनवरी 2022 और आज से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है उसे हम डिस्कस करेंगे। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है ये करंट अफेयर्स। दोस्तों पूरे सेशन को बहुत ध्यान सुनिए, लास्ट में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। तो दोस्तों पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारी नीचे दी गई टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर रहा। हाल ही में आईसीसी अवार्ड 2021 घोषित किए गए। इनमें पुरुष क्रिकेटर ऑफ the year का अवार्ड किसे दिया गया है, इनका क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है शाहीन अफरीदी। शाहीन अफरीदी किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये पाकिस्तान के प्लेयर हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये जो अवार्ड हैं किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं? तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के द्वारा यह अवार्ड्स प्रदान किए गए 23 और 24 जनवरी 2022 को। दोस्तों यहाँ पे आईसीसी की बात आई है तो आईसीसी की स्थापना 1909 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? दुबई में है। दोस्तों अब बात करेंगे ये पुरस्कार किनको प्रदान किए जाते हैं, तो उन खिलाड़ियों को चुना जाता है जिन्होंने एक साल में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको 2021 के आईसीसी अवार्ड्स के बारे में बताने वाला हूं, किन किन खिलाड़ियों को यह अवार्ड्स दिए गए हैं। सबसे पहले देखिए, आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ the year किसे चुना गया है, तो इनका नाम है स्मृति मंधाना। किस देश के खिलाड़ी हैं? हमारे भारत के खिलाड़ी हैं और दोस्तों हमें प्राउड फील करना चाहिए। दोस्तों ICC men's cricketer of the year award किसको मिला है? पाकिस्तान के प्लेयर शाहीन अफरीदी को मिला है। देखिए friends, ICC umpire of the year किसे मिला है? मराइस इरासमस को मिला है। ICC men's T twenty cricketer of the year Mohammad Rizwan है, जो कि पाकिस्तान के प्लेयर हैं। ICC emerging men's cricketer of the year Janneman Malan है। कहाँ के प्लेयर हैं ये? दक्षिण अफ्रीका के प्लेयर हैं। दोस्तों आईसीसी महिला associate cricketer of the year हैं एंड्रिया मे जेपेडा, जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं। देखिए next very very important, ICC men's one day cricketer of the year Babar Azam है, पाकिस्तान के प्लेयर हैं। आईसीसी महिला ODI cricketer of the year हैं लीजन ली, जो कि दक्षिण अफ्रीका के प्लेयर हैं। Men's cricketer of the year Joe Root को मिला है, जो किस देश के खिलाड़ी हैं? इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर ये रहा, हाल ही में कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान सुनिएगा। देखिए 29 बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये जो बच्चे हैं 21 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के 15 लड़के और 14 लड़कियों को यह पुरस्कार मिला है। इसमें कितनी राशि प्रदान की जाती है? इसमें 1 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। याद रखिए कितना?
एक लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए भारत सरकार छह श्रेणियों में जो असाधारण क्षमता और उत्कृष्ट उपलब्धि बच्चों ने हासिल की है उनको यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। आइए जान लेते हैं किन किन श्रेणियों में यह पुरस्कार दिए जाते हैं। तो पहला नवाचार यानी इनोवेशन में, समाज सेवा सोशल सर्विस में, एजुकेशन में, स्पोर्ट्स में, आर्ट एंड कल्चर में और ब्रेवरी में। दोस्तों आइए जान लेते हैं 2022 के प्रमुख विजेताओं के नाम के बारे में। तो देखिए सबसे पहले बात करूंगा गौरी महेश्वरी का। कला और संस्कृति क्षेत्र में यह पुरस्कार इनको मिला है, राजस्थान राज्य से हैं। दूसरे हैं गुरुगु हिमा प्रिया जो कि आंध्र प्रदेश राज्य से हैं, इनको बहादुरी के लिए यह पुरस्कार मिला है। देखिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स शिवांगी काले, इनको बहादुरी क्षेत्र के लिए पुरस्कार मिला है, महाराष्ट्र राज्य से संबंधित हैं। शिवम रावत, तो इनोवेशन के फील्ड में इनको यह पुरस्कार मिला है, ये उत्तराखंड राज्य से रिलेटेड है। देखिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स जुई अभिजीत केसकर, इनको इनोवेशन फील्ड में मिला है, महाराष्ट्र राज्य से रिलेटेड है। अवी वर्मा, ये एजुकेशन क्षेत्र से हैं, एमपी से रिलेटेड है। देखिए तेलुकुंता विराट चंद्र, तो इनको स्पोर्ट्स फील्ड से पुरस्कार मिला है, ये तेलंगाना राज्य से संबंधित हैं। देखिए फ्रेंड्स अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर रहा, नौवीं राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप किसने जीती है? तो देखिए किसने जीती है, लद्दाख ने यह पुरस्कार जीता है। तो देखिए फ्रेंड्स लद्दाख की महिला टीम ने हिमाचल प्रदेश में आयोजित होने वाली नौवीं राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप को जीत लिया है। देखिए इस चैंपियनशिप का आयोजन किसके द्वारा हुआ था? Ice hockey championship of India के द्वारा हुआ था। हिमाचल प्रदेश में कहां पे हुआ था? लाहौल स्पीति जिले के काजा क्षेत्र में किया गया था। दोस्तों बात आती है कि कौन-कौन सी टीमों ने भाग लिया था। तो देखिए इस चैंपियनशिप में दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, लद्दाख, तेलंगाना, भारत तिब्बत सीमा पुलिस की कुल छह टीमों ने इसमें हिस्सा लिया था। देखिए friends fourth important current affair आपके सामने रहा। हाल ही में बारहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस नेशनल वोटर्स डे कब मनाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इसे 25 जनवरी को मनाया गया है। दोस्तों 2011 से सरकार 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे के रूप में मना रही है। देखिए 2011 में इसे घोषित किया गया था। दोस्तों इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? तो दोस्तों मतदाता नामांकन में वृद्धि करना और युवाओं को वोट देने में, वोट के पार्टिसिपेशन में प्रोत्साहित करना, उन्हें अवेयर करना। देखिए इस वर्ष की थीम क्या आपसे पूछा जा सकता है, चुनावों को समावेशी, सुगम और सहभागी बनाना। दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं भारत के निर्वाचन आयोग में कितने सदस्य होते हैं। तो देखिए भारतीय निर्वाचन आयोग में तीन सदस्य होते हैं। देखिए एक होते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो होते हैं अन्य निर्वाचन आयुक्त। देखिए फ्रेंड्स मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? सुशील चंद्रा जी हैं।
अनूप चंद्र जो पांडे हैं निर्वाचन आयुक्त हैं, राजीव कुमार भी निर्वाचन आयुक्त हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको भारतीय निर्वाचन आयोग के बारे में इंपॉर्टेंट डिटेल्स को शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले जानते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी। तो देखिए, इट वॉज एस्टेब्लिश्ड 25 जनवरी 1950, 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। इसीलिए हर साल हम राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाते हैं, क्योंकि भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। दोस्तों, इसकी नियुक्ति किसके द्वारा होती है? दोस्तों, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। दोस्तों, अब आपसे पूछा जा सकता है कि मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इनका कार्यकाल 6 वर्ष या 65 साल की आयु तक का होता है। दोस्तों, निर्वाचन आयोग का उल्लेख जो है संविधान के किस आर्टिकल में किया गया है? तो आर्टिकल 324 में निर्वाचन आयोग से जुड़े उपबंधों का उल्लेख किया गया है। दोस्तों, मैं आपको पहला नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं, बहुत ध्यान सुनिएगा। हम जानेंगे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2021 के बारे में। सबसे पहले देखिए जान लेते हैं, पहले इस अवार्ड को कहा जाता था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1991-92 में इसकी स्थापना हुई थी। इस अवार्ड में कितने रुपए की राशि प्रदान की जाती है? तो 25 लाख रुपए की राशि इस अवार्ड में प्रदान की जाती है। सबसे पहले विश्वनाथ आनंद को यह पुरस्कार मिला था। अब देखिए फ्रेंड्स, 2021 में 12 खिलाड़ियों को यह पुरस्कार मिला है। सबसे पहले नीरज चोपड़ा हैं। आपसे पूछा जा सकता है किस क्षेत्र से हैं, तो ये एथलेटिक्स क्षेत्र से हैं। 7 अगस्त को हर साल भाला फेंक दिवस मनाया जाएगा। दूसरे हैं रवि कुमार, तो देखिए कुश्ती से संबंधित हैं। तीसरे हैं लवलीना बोरगोहेन, तो आपसे पूछा जा सकता है किस क्षेत्र से हैं, मुक्केबाजी से। चौथी बात करेंगे हम पी आर श्रीजेश, तो ये हॉकी क्षेत्र से रिलेटेड है। अवनी लेखारा, तो अवनी लेखरा पैराशूटिंग से हैं। देखिए इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, दोस्तों राजस्थान सरकार ने इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। देखिए अगले विनर है फ्रेंड सुमित आंतिल, ये पैरा एथलेटिक्स क्षेत्र से रिलेटेड है। सेवेंथ है प्रमोद भगत, ये पैरा बैडमिंटन क्षेत्र से रिलेटेड है। कृष्णा नागर की बात करेंगे तो ये भी पैरा बैडमिंटन क्षेत्र से रिलेटेड है। नाइन्थ है friends Manish Narwal, para shooting. Tenth है मिताली राज, ये क्रिकेट क्षेत्र से रिलेटेड है। ग्यारह है सुनील छेत्री, फुटबॉल प्लेयर हैं। बारहवें हैं मनप्रीत सिंह, जो कि हॉकी क्षेत्र से हैं। ध्यान रखिएगा इन 12 प्लेयर्स के नाम आपसे पूछा जा सकता है आने वाले मोस्ट ऑफ the exams में, तो बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट्स को नोट कर लीजिएगा। अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर आपके सामने रहा, हाल ही में 20वें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में किस फिल्म ने एशियाई फिल्म प्रतियोगिता खंड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो देखिए इस फिल्म का नाम है कुझंगल फ्रॉम इंडिया।
दोस्तों ये 20वां ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह है। दोस्तों कुझंगल फ्रॉम इंडिया किसके द्वारा निर्देशित की गई है? तो ये है पी एस विनोद राज द्वारा इस फिल्म को निर्देशित किया गया है और एशियाई फिल्म प्रतियोगिता खंड में इसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है। दोस्तों 70 देशों की 225 फिल्में इसमें प्रदर्शित की गई हैं। देखिए ये जो फिल्म महोत्सव है कब से कब तक चला, 15 से लेकर 23 जनवरी के बीच ढाका में हुआ है, जिसमें विभिन्न स्थानों पर इसे प्रदर्शित किया गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में थिरु आर नागास्वामी का निधन हो गया, इनकी डेथ हो गई है। वे क्या थे? तो देखिए फ्रेंड्स ये पुरातत्वविद थे, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। तो देखिए प्रसिद्ध भारतीय इतिहासकार, पुरातत्वविद और तमिलनाडु के पुरालेखविद रामचंद्रन नागास्वामी का निधन हो गया है। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, तमिलनाडु सरकार के पुरातत्व विभाग के पहले निदेशक थे। दोस्तों इसके अलावा इन्होंने नागास्वामी को मंदिर के शिलालेखों और तमिलनाडु के कला इतिहास पर उनके काम के लिए जाना जाता है। इनकी नई पुस्तक भी थी अभी जो रिलीज हुई थी, इसका नाम था सेंथमिज नादुम पांडबम। दोस्तों मैं आपको दूसरा नॉलेज बूस्टर प्रोवाइड करने वाला हूं और आज हम डिस्कस करेंगे महत्वपूर्ण संयुक्त सैन्य अभ्यास के बारे में। तो देखिए सबसे पहला है भारत और रूस के बीच में होता है इंद्र, ठीक है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स वज्र प्रहार, तो ये भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच में होता है। वरुण की बात करेंगे तो भारत और फ्रांस के बीच में वरुण अभ्यास होता है। एक और अभ्यास होता है फ्रेंड्स डेजर्ट नाइट, किसके बीच में होता है? भारत और फ्रांस के बीच में होता है। शक्ति अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में होता है। सूर्य किरण ये होता है भारत और नेपाल के बीच में। गरुड़ शक्ति याद रखिएगा भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है। भारत और किर्गिस्तान के बीच में खंजर अभ्यास होता है। आखिरी बात करेंगे भारत और थाईलैंड, तो भारत और थाईलैंड के बीच में मैत्री अभ्यास होता है। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक नंबर तो आपका पक्का है। चलिए फ्रेंड्स अगले महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में कौन सा गांव देश का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव बन गया है? तो देखिए इस गांव का नाम है कुंबलंगी गांव। ये कहां पर है फ्रेंड्स? ये केरल राज्य के एर्नाकुलम जिले में है। केरल के एर्नाकुलम जिले में कुंबलंगी गांव देश का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव बन गया है। देखिए फ्रेंड्स अवल के नामक पहल के तहत 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र की महिलाओं को लगभग 5000 मासिक धर्म कप वितरित किए गए हैं। दोस्तों यहाँ पे केरल की बात आ रही है तो मैं आपको केरल के बारे में इंपॉर्टेंट डिटेल शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले केरल की लोकेशन को देखिए, केरल है। देखिए केरल किन किन राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। इधर देखिए कर्नाटक राज्य है, इधर आप देखिए तमिलनाडु राज्य है। देखिए इधर कौन सा सागर है, ये अरब सागर है। तो ये है केरल की सीमाएं। दोस्तों केरल के वर्तमान सीएम कौन है? इनका नाम है पिनराई विजयन, याद रखिएगा। वर्तमान इसके गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान, आपसे पूछा जा सकता है। लोकसभा सीटें यहाँ पे 20 हैं, राज्यसभा सीटों की बात करें तो 9 है फ्रेंड्स। विधानसभा सीटें यहाँ पे 141 है।
दोस्तों यहाँ पे राष्ट्रीय उद्यान की बात कर लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं जो आपसे पूछा जा सकता है। सबसे पहला है अनामुडी शोला राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। दूसरा है एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा है मथीकेट्टन शोला राष्ट्रीय उद्यान। देखिए नेक्स्ट है पंबादुम शोला राष्ट्रीय उद्यान, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान और आखिरी है साइलेंट वैली नेशनल पार्क। दोस्तों मैं आपको तीसरा नॉलेज बूस्टर प्रोवाइड करने वाला हूं और आज हम डिस्कस करेंगे बदले हुए नाम, very very important for the upcoming examination. Try to listen each and everything very clearly. Okay, तो सबसे पहला है हबीबगंज रेलवे स्टेशन, इसका नाम हो गया है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, मिड डे मील योजना का नाम बदलकर पीएम पोषण योजना कर दिया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। फैजाबाद स्टेशन का नाम हो गया है अयोध्या कैंट स्टेशन। पाताल पानी स्टेशन का नाम हो गया फ्रेंड्स टांटिया भील स्टेशन, याद रखिएगा। फेसबुक कंपनी ने अपना नाम बदलकर मेटा कर दिया है, very very important. Motera stadium नाम बदलकर हो गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। नेक्स्ट है फ्रेंड्स इकाना स्टेडियम, इसका नाम हो गया है अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम। लास्ट में बात करेंगे हुबली रेलवे स्टेशन, तो देखिए इसका नाम हो गया है श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी स्टेशन। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, निश्चित ही इससे एक प्रश्न पूछे जाने हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर आपके सामने रहा। केंद्र सरकार के द्वारा 2022 की बीटिंग रिट्रीट समारोह से कौन सा प्रसिद्ध भजन को हटा दिया गया है? तो देखिए किसको हटा दिया गया फ्रेंड्स, अबाइड विथ मी। दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूं कि ये बीटिंग रिट्रीट क्या होता है, आखिर क्यों मनाया जाता है बीटिंग रिट्रीट, कब से शुरू हुआ, इन सभी पॉइंट्स को मैं आपको शेयर करने वाला हूं। देखिए फ्रेंड्स, बीटिंग द रिट्रीट जो है ये भारत के रिपब्लिक डे समारोह की समाप्ति का सूचक है। इस कार्यक्रम में थल सेना, वायुसेना और नौसेना के बैंड पारंपरिक धुन के साथ मार्च करते हैं। ये सेना की बैराक वापसी का भी प्रतीक है। दोस्तों गणतंत्र दिवस के बाद हर साल 29 जनवरी को, याद रखिएगा कब, हर साल 29 जनवरी को बीटिंग द रिट्रीट कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। देखिए अब ये जो भजन है इसके स्थान पे कौन सा भजन इस्तेमाल किया जाएगा, कौन सा गाना इस्तेमाल किया जाएगा, इसकी जगह ए मेरे वतन के लोगों गाने ने इसकी जगह ले ली है। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 1847 में स्कॉटिश एंग्लिकन कवि और भजन विज्ञानी हेनरी फ्रांसिस लिटे द्वारा लिखी गई थी अबाइड विथ मी। 1950 से बीटिंग रिट्रीट समारोह का ये हिस्सा थी। दोस्तों अब मैं आपको करंट अफेयर्स की रसमलाई खिलाने वाला हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। चलिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने हाल ही में अपनी स्थापना के कितने साल पूरे कर लिए हैं? तो देखिए इन्होंने अपने 100 साल पूरे कर लिए हैं इस कमेटी ने। इस कमेटी की स्थापना 1921 में हुई थी। पब्लिक अकाउंट कमेटी में 22 सदस्य होते हैं, 15 सदस्य लोकसभा के और 7 सदस्य राज्यसभा के। तो देखिए सीएजी के द्वारा जो रिपोर्ट पेश की जाती है उन सबको जांच करने का कार्य पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का होता है। नेक्स्ट है इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे 2021 कब मनाया गया? तो देखिए हर साल ये 7 दिसंबर को मनाया जाता है। अमेठी में एक दो सौ तीन असॉल्ट राइफल्स को लेके भारत और किस देश के बीच समझौता हुआ है? तो भारत और रूस के बीच में समझौता हुआ है। नासा ने किस भारतीय मूल के डॉक्टर को अंतरिक्ष यात्री के रूप में चुना है? इनका क्या नाम है? तो देखिए इनका नाम है अनिल मेनन। देखिए फ्रेंड्स लास्ट है, फिक्की के नेक्स्ट प्रेसिडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है संजीव मेहता। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर आपके सामने रहा। इंडियन प्रीमियर लीग के आरपीएसजी ग्रुप के स्वामित्व वाली लखनऊ फ्रेंचाइजी को क्या कहा जाएगा? तो देखिए इसका नाम बदलकर लखनऊ सुपर जायंट्स कहा जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आईपीएल की बात आई तो मैं आपको आईपीएल के बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल शेयर करने वाला हूँ। देखिए आईपीएल कहाँ पे आयोजित होता है? तो आईपीएल भारत में आयोजित होता है, इंडिया में आयोजित होता है। किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है ये? ये बीसीसीआई के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। पहला टूर्नामेंट 2008 में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए कौन सी टीम ने सबसे ज्यादा बार इस टाइटल को विजय किया है? तो सबसे ज्यादा बार आईपीएल को मुंबई इंडियंस ने जीता है। कितनी बार? 5 बार। और दूसरी टीम है चेन्नई सुपर किंग्स, जिसने 4 बार इस टाइटल को जीता है। सबसे ज्यादा रन किसने बनाए? विराट कोहली ने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं। सबसे ज्यादा विकेट किसने लिए हैं? लसित मलिंगा ने 170 विकेट लिए हैं। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 2022 से आईपीएल में लखनऊ और अहमदाबाद की दो नई टीमें शामिल होंगी। देखिए पहले टीमें 8 थीं, अब कितनी टीमें हो गई हैं? अब 10 टीमें हो गई हैं। लखनऊ सुपर जायंट्स के कैप्टन कौन है? के एल राहुल को नियुक्त किया गया है। लखनऊ सुपर जायंट्स टीम का स्वामित्व आरपी संजीव गोयनका ग्रुप के पास है। दोस्तों इस टीम के कोच कौन है? तो देखिए एंडी फ्लावर को इस टीम का कोच बनाया गया है। दोस्तों आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर ही रहा। हाल ही में किस अफ्रीकी देश में सेना के द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया है? तो देखिए किस देश में तख्ता पलट किया गया है? बुर्किना फासो में तख्ता पलट कर दिया गया है। राष्ट्रपति कौन? रोच मार्क क्रिश्चियन काबोरे को बंधक बनाकर संसद को भंग कर दिया गया है और देश की सीमाएं भी सील कर दी गई हैं। अब देश का पूरा जो कंट्रोल है किसके हाथ में है? आर्मी के हाथ में है।
दोस्तों, आर्मी का सपोर्ट जनता ने भी किया है। जनता जो है समर्थन पर सड़कों पर उतर आई है और जोर जोर से कार के हॉर्न बजाकर खुशी जता रही है। लोगों को ऐसी उम्मीद है कि तख्ता पलट से देश की स्थिति बदल जाएगी। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि बुर्किना फासो कहां पर है। सबसे पहले मैं आपको देखिए, बुर्किना फासो अफ्रीका महाद्वीप में एक देश है। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों अब मैं आपको बता दूं, बुर्किना फासो एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, यानी दोस्तों इसकी सीमा किसी भी अंतर्राष्ट्रीय या फिर किसी भी जलीय सीमा को स्पर्श नहीं करती है, किसी भी समुद्री सीमा को स्पर्श नहीं करती है। दोस्तों इसकी कैपिटल है औगाडाउगू, याद रखिएगा क्या है इसकी कैपिटल, औगाडाउगू। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी मुद्रा है West African C F A franc. ठीक है, यह देश जो है कई बार सैन्य तख्ता पलट का शिकार हो चुका है। दोस्तों अब मैं आपको best comments of the day पे लेके चलता हूं। Himanshu Dhemiwal, Abhishek Maurya, Poonam Malik, Lucky Boy Saini, thank you for your valuable suggestion and feedback. Keep supporting crazy GK trick like this. दोस्तों मैंने बहुत सारे लोगों के कमेंट्स को भी पढ़ा है, आप सभी अपने इंपॉर्टेंट सजेशन को हम तक पहुंचाते रहें। दोस्तों अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। जो भी आपने अब तक इस 26 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को सुना है, मैं आपसे उसी से रिलेटेड प्रश्न करूंगा। चलिए पहला क्वेश्चन है, लखनऊ सुपर जायंट्स के कैप्टन कौन है? मिड डे मील योजना का नया नाम क्या है? केरल के गवर्नर कौन है? सूर्य किरण नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? आखिरी प्रश्न है, पी आर श्रीजेश किस खेल से जुड़े हैं जिन्हें 2021 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया है? इन पांचों प्रश्नों के उत्तर आपको ऑनेस्टली कमेंट बॉक्स पे करना है और धीरे-धीरे आपके अंदर सुधार देखने को मिले। दोस्तों केवल आप पढ़ नहीं रहे हैं, आपकी एक पर्सनालिटी इवॉल्व होके आ रही है। करंट अफेयर्स ना केवल एग्जाम में काम आता है, बल्कि देश और दुनिया से जानने से हमारी समझ, हमारी अंडरस्टैंडिंग पावर भी विकसित होती है। दोस्तों अब मैं आपको 25 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन कराने वाला हूं। बहुत ध्यान सुनिएगा और सभी पॉइंट को नोट भी कीजिएगा। हाल ही में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? तो इनका नाम है प्रोफेसर विनोद शर्मा। आदि बद्री बांध के निर्माण के लिए हाल ही में हिमाचल प्रदेश और किस राज्य सरकार ने समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किए हैं, हस्ताक्षर किए हैं? हरियाणा ने। हाल ही में भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया? 24 जनवरी को मनाया गया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हाल ही में खीरा और ककड़ी का दुनिया में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर देश कौन बन गया है? तो देखिए हमारा भारत देश बन गया है। हाल ही में किस देश में पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा की गई है? तो पेरू में इसकी घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में यमन पर किस देश ने एयर स्ट्राइक की है? तो देखिए सऊदी अरब ने एयर स्ट्राइक की है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस स्थान पर प्लास्टिक पार्क के निर्माण की मंजूरी दे दी है? तो देखिए इसका निर्माण बेंगलुरु में होगा। नेक्स्ट रिवीजन क्वेश्चन है, गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए पहला जिला सुशासन सूचकांक जारी किया है? तो जम्मू कश्मीर यूटी के लिए जारी किया है।
भारत की पहली पैरा बैडमिंटन एकेडमी कहां पर स्थापित की गई? तो इसकी स्थापना लखनऊ में की गई है। दोस्तों मैंने 25 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को पढ़ाया है, आप जा करके हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। दोस्तों हमने 1 दिसंबर से लेके अब तक डेली करंट अफेयर्स को कवर किया है। नेक्स्ट है, अपना कांगड़ा ऐप को किस प्रदेश सरकार ने लॉन्च किया? देखिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने इसे लॉन्च किया। दोस्तों हमने 25 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन कर लिया है, हमने डेली करंट अफेयर्स में 26 जनवरी के करंट अफेयर्स को भी पढ़ लिया है। फॉलो कीजिए क्रेजी जीके ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। हमारा मकसद है आपके समय को बचाना, कम समय में क्वालिटी करंट अफेयर्स प्रदान करना। दोस्तों keep liking, keep sharing your channel crazy GK trick. पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।